Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है आपकी कौन सी समस्या का समाधान आपको मिलने वाला है। ये एक जनरल रीडिंग है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपके सिचुएशन के according आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं कौन सी समस्या का समाधान आपको बहुत जल्द मिलने वाला है। ये एक टाइमलेस रीडिंग है गाइस, तो आप जब कभी भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। The lover, okay okay, eight of pentacles, five of pentacles, okay, king of cups, nine of cups, the world, okay, death, five of ये जस्टिस, ओके, लास्ट का कार्ड ही जस्टिस का आया है, बेहतर। Three of pentacles, eight of wands, six of wands guys, समस्या का समाधान आपके मिल रहा है गाइस, सॉरी, आपको बहुत जल्द आपकी समस्या का समाधान मिल रहा है। बिल्कुल गाइस, मालिक का हस्तक्षेप आपकी लाइफ में आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो गाइस, बहुत ज़्यादा अपनी जी जान लगा रहे हो अपने काम को लेकर, अपने कैरियर को बनाने में आपकी शिद्दत जो है ना वो मालिक देख रहे हैं गाइस। इवन ये कह लो कि जितना कोई इंसान अपना आइडिया चला सकता है, जितना अपनी प्रयास कर सकता है ना, उतना हर तरीके का प्रयास आपने किया है। हर तरीके का, मतलब कहते हैं ना कि मेहनत का एक लेवल जो होता है ना वो उसे पार कर लिया है, है ना। आप अपनी स्थितियों को संभालने की कोशिश कर रहे हो, अपने मतलब एक बिल्कुल आपका द वर्ल्ड का कार्ड क्या कहता है कि किसी इंसान का व्यवहार में जो बातें नहीं है, है ना, वो इंसान उस व्यवहार को भी अपना करना अपनी लाइफ की परिस्थितियों को ठीक करने की कोशिश कर रहा है, चीज़ों को संभालने की कोशिश कर रहा है, मैनेज करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो फिसलती जा रही है, फिसलती जा रही है, ख़राब होती जा रही है। और मालिक ना इन चीज़ों को देख रहे हैं। जैसे एक होता है ना कि एक चींटी बार बार असफल होती है, लेकिन फिर भी वो अपने से डबल वजन को उठाकर दौड़े जा, दौड़े जा रही है।
है ना। फिर भी अपने प्रयास करती जा रही है, वो घिर रही है बार बार, लेकिन फिर भी वो दीवार पर चढ़ने की कोशिश कर रही है। ये प्रयास आपके बहुत जारी है गाइस, ये आपकी, आपके पर्सनल लाइफ को लेकर भी है और आपके प्रोफेशनल लाइफ को लेकर भी है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर अगर फोकस किया गया है ना गाइस, तो यहाँ पर आपके कैरियर को, आपके, आपके कामकाज को लेकर, है ना, ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर फोकस किया गया है कि इन चीज़ों को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो। अभी आपके दिमाग में है, देखो दो चीज़ें चल रही है कि हो सकता है कि आपकी फैमिली का भी मैटर है, ठीक है, आपकी पर्सनल लाइफ को भी लेकर मैटर है और साथ में आपके करियर का भी मैटर है, है ना, चाहे वो आपका जॉब है, चाहे बिजनेस है, चाहे जो कुछ भी, लेकिन वहाँ पर सिचुएशन आपके सामने है, आपके सामने ऑप्शंस है दोनों ही चीज़ों के कि आपको पहले ठीक किसे करना है। आप सबसे पहले अपने करियर पर फोकस कर रहे हो अभी इन दिनों में, बहुत ज़्यादा मेहनत चल रही है गाइस। आपका जी जान जो है ना इसी बात पर है कि ये कैसे भी करके मैं ठीक कर दूँ। रिप्लेस करने का भी मन में आता है, चेंज करने का भी मन में आता है, लेकिन फिर भी एक दिमाग में या ये भी है कि कहीं एक नई शुरुआत कर लूँ। इसके अलावा भी एक कहता है ना कि काउंटर प्लान बनाकर पहले से रखना, है ना, एक बैकअप तैयार करके रखना, एक बैकअप का आपके मन में आ रहा है गाइस कि कुछ चीज़ों की तैयारी मैं पहले से करके रखूँ, क्या पता अगर कभी चेंज करने की आवश्यकता हो गई तो मेरे लिए एक सेफ्टी पॉइंट रहेगा। ये करियर के संबंध में है, है ना। तो अभी आपका ध्यान जो है ना ये पूरी तरीके से करियर पर जा रहा है। आपके दिमाग में ये कि पहले मैं इसे संभाल लूँगा ना, इसे संभाल लूँगी ना, तब कहीं जाकर मैं बाद में अपने परिवार के मैटर को भी संभाल लूँगा। मतलब कहीं ना कहीं एक चीज़ कहते हैं, प्रायोरिटी आपने किसी बात को लेकर ना एक्शन ले लिया है और ये सही भी है गाइस, ठीक है। लेकिन आपका दिमाग जो है ना कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन अपने अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी चल रहा है। तो अभी कह सकते हैं कि एक बिजी माइंड है ना, जिन्हें अपने कैरियर को लेकर, अपने पर्सनल लाइफ को लेकर सिर्फ मात्र उन्हीं चीज़ों में उलझा हुआ है, जिन्हें अपने बारे में सोचने के लिए वक्त ही नहीं है, है ना। अपनी पसंद नापसंद कुछ भी चीज़, एक जैसे होता है ना कि काम के अलावा भी किसी इंसान को ना अपने बारे में सोचने के लिए या अपने दिमाग को रिलैक्स करने के लिए टाइम होना चाहिए, वो टाइम आपके पास अभी है ही नहीं। मे भी हो सकता है यहाँ पर लॉस वाला लग रहा है गाइस, लॉस पैसों का, यहाँ पर भी चिंता कि करते जाओ मेहनत, करते जाओ करते जाओ, आगे जाकर कुछ नहीं। ऐसा ऐसा क्यों गाइस, ऐसा क्यों? देखो एक चीज़ कहूँ यहाँ पर कि अभी आपने फिनेंशियल मैटर को लेकर या अपने करियर को लेकर थोड़ा प्रॉब्लम झेली है, कुछ लोगों के कटाक्ष मुझे ऐसा लगता है गाइस आप झेल रहे हो, है ना, कुछ लोग आपको परेशान कर रहे हैं, लेकिन आखिरकार में क्या है, आखिरकार की सिचुएशन क्या है, आपके साथ क्या होगा या आपके साथ न्याय होगा नहीं होगा, ये चीज़ें सुधरेगी नहीं सुधरेगी, उस बात को लेकर एक बात कहूँ कि चीज़ें सुधरेगी गाइस। आपकी समस्याओं के समाधान है यहाँ पर, दोनों ही मामलों को लेकर है गाइस, क्योंकि यहाँ पर आया जस्टिस का कार्ड और यहाँ पर आया नाइन ऑफ कप्स का कार्ड, है ना। आप अपने काम को लेकर ना एक एक आपने मंजिल को तय कर रखा है, डेस्टिनी आपने बना रखी है, है ना, एक डेस्टिनी आपने बना रखी है, एक अपना ख्वाब जो है ना बहुत बड़ा संजो रखा है गाइस। ये टूटेगा नहीं, इस बात का ख्याल रखना। अगर कोई इंसान संघर्ष ही ना करे तो उन्हें मेहनत की गहराई का अंदाज़ा कैसे हो? आपको मेहनत की गहराई का अंदाज़ा है गाइस, आपने किस लेवल तक की मेहनत करी है ना, हम्म, वो मालिक जानते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये आपकी मेहनत खाली जाएगी गाइस, कभी नहीं जाएगी। हम्म, आपके ख्वाब भी पूरे होंगे। और आपकी काम को लेकर अगर कहें कि चीज़ें ठीक होना कब स्टार्ट हो जाएगी, अभी कह सकते हैं गाइस कि समय ऐसा चल रहा है कि जहाँ पर आपके काम को लेकर, आपके पैसों को लेकर, है ना, आपके करियर को लेकर रिकवरी, है ना, ये ये होगी गाइस, क्योंकि द वर्ल्ड का कार्ड आने का मतलब ही यही है। और यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स और यहाँ पर है जस्टिस का कार्ड, जो यही कहता है कि रिकवरी होना स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन एक ग्रोथ आपको देखने को मिल जाए ना गाइस, यहाँ ऐसा कि अब बिगड़ेगा नहीं, है ना, अब ठीक ही होगा, अब ग्रोथ ही बढ़ेगी या सबको सही रहेगा, कोई लोग परेशान नहीं करेंगे। तो उसके लिए मैं कहूँ आपको कि नौ हफ्ते हैं गाइस, है ना, नौ हफ्तों तक में कुछ चीज़ें बेहतर में या जिस तरीके की आप चाहते हो ना, बिल्कुल उस लेवल तक में पहुँचेगी। और जो लोग आपके काम में बाधक बनने की कोशिश कर रहे हैं, आपको परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं, या आपके काम, काम को ना, काम में आपके और दिक्कत उत्पन्न करने की कोशिश कर रहे हैं ना, उन्हें भी रोका जाएगा गाइस। कुछ लोग परेशान कर रहे हैं आपको, यहाँ पर पता चला बहुत ज़्यादा कंपटीशन लगाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। ये, ये कुछ फिनेंशियल मैटर को लेकर ना एक थोड़ा सावधान रहना गाइस। कभी भी किसी के साथ डील कर रहे हो ना तो थोड़ा सोच विचार कर डील करना। और अगर मान लो साझेदारी में काम कर रहे हो ना तो वहाँ पर भी थोड़ा सतर्क में रहना गाइस। अभी आपको पैसों को लेकर, फिनेंशियल मैटर को लेकर किसी पर ट्रस्ट ना करने वाली सिचुएशन बनी हुई है, है ना। मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी पहले ही, थोड़े टाइम पहले आपने पैसों को लेकर कोई लॉस देखा है, किसी ने छल किया है आपके साथ पैसों को लेकर, या किसी ने उधारी आपसे ले ली है, वापस रिटर्न नहीं कर रहा है, किसी तरीके का कुछ तो ऐसा हुआ है गाइस जिसकी जो हेल्प आपने करी है किसी की, वो हेल्प आप पर उल्टी पड़ गई, मतलब भलाई का नतीजा आपको बुराई के रूप में देखने को मिला है।
है ना। और मेहनत का पैसा कहीं नहीं जाता गाइस, ये घूम कर आता है, ये घूम कर आता है। आपकी कोई बहुत बड़ी रकम यहाँ पर छोटा अमाउंट के बारे में नहीं लग रहा है, बड़ा अमाउंट जो हो सकता है कि किसी ने अपने घर परिवार के हेल्थ के इशू को लेकर आपको बताया है, उधारी आपसे ली है, या कोई बहुत बड़ा रीज़न जो आपको इमोशनल कर ले, है ना, ऐसा कोई रीज़न बताकर ना आपसे पैसे की उधारी ले रही, ले, ले ली, आपसे पैसों की उधारी ले ली, लेकिन रिटर्न करने को बनता नहीं है इनको। बनेगा गाइस, कैसे नहीं बनेगा, इन, इनके, इनको आपको पैसा रिटर्न करना ही पड़ेगा और ये आएगा, चिंता मत करना आप, है ना। थोड़ा हो सकता है टाइम लग जाए, लेकिन ये पैसा आपका आपके पास आएगा, ठीक। और दूसरा फिर से कह रही हूँ, सावधानी बरतना। ये समय ऐसा चल रहा है गाइस कि जहाँ पर आपको अभी पैसों को लेकर किसी पर ट्रस्ट नहीं करना है, चाहे पैसे की लेन देन करो, कोई डील करो, किसी कागज़ पर साइन करना हो, डील पर साइन करना हो, तो अच्छे से पढ़ कर सोच समझ करना फिर करना, ठीक है, ताकि लॉस ना हो, ठीक है। और इन्वेस्ट करते समय भी आपको बड़ा ख्याल रखने की आवश्यकता है, ठीक है। यहाँ पर एक बात और नज़र आ रही है जो बड़ी अच्छी है कि आपके काम में गति आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी गाइस, और हेल्प भी मिलेगी आपको किसी की, है ना। यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया, ये देखो, ओ माय गॉड गाइस, बहुत जल्द आपको सुनने को मिल जाएगा, है ना। या बहुत जल्द आपको ये आसार नज़र आ जाएंगे कि आप जिस प्रॉब्लम को लेकर जितना बड़ा सोच रहे हो ना, इतना बड़ा हो जाएगा। ये डेथ वाली चीज़ लग रही है, है ना, ये लग रही है लेकिन ये होगी नहीं। एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पर इसके साथ फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स के साथ आया है जस्टिस का कार्ड, जो कहता है कि ये अन्याय आपके साथ नहीं होने दिया जाएगा। क्यों नहीं होने दिया जाएगा? क्योंकि आपकी मेहनत को मालिक ने देखा है और आपने अपनी मेहनत दी है। आपकी कथनी और करनी में फ़र्क नहीं है कि आप जो बोलते हो वो करते नहीं हो, है ना, या आपने उतना किया नहीं है अपने करियर को लेकर, बहुत कुछ किया है और ये मालिक ने देखा है और आपकी मेहनत पर विक्ट्री बनती है, है ना। ऊंचे लेवल की सफलता आपको मिलेगी गाइस। ये मेहनत कभी भी आप भूलोगे नहीं, बाकायदा कभी भी नहीं भूलने वाले हो। अभी एक सिचुएशन में आपको अटकाया क्यों गया है? इस वजह से कि एक बार इस सिचुएशन में आप समझो चीज़ों को, परिस्थितियों को समझने की कोशिश करो, है ना। या अपनी मेहनत के अगर तरीके चेंज करने हैं या एक कोई नयापन लाना है, एक कोई नया दृष्टिकोण अपनाना है, उन सब चीज़ों के बारे में आपको बताया गया है। लेकिन रिप्लेस करने का ऐसा अभी कुछ नज़र नहीं आ रहा गाइस कि आप रिप्लेस कर पाओ या रिप्लेस करना आपके लिए सही है, है ना। आपको इसी में एक नयापन लाने की आवश्यकता है, हम्म? अपनी क्रिएटिविटी को और उभारने की आवश्यकता है। और गति तो ये पकड़ेगा गाइस, आज नहीं तो कल ये गति पकड़ना ही है आपका काम, ठीक है। और रही बात कि अगर आप वर्क प्लेस पर आपको कोई लोग परेशान कर रहे हैं, हम्म, वहाँ पर इन लोगों को अपनी लाइफ में बिजी किया जा रहा है गाइस। ये आपको हेल्पलेस करना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि इनकी इंटेंशन क्या है कि आ, कोई भी आपकी मदद ना करे या फिर आपका कोई ग्रुप ना बन जाए। मे भी हो सकता है आपके वर्क प्लेस पर ऐसा है कि आपकी लोगों से बातचीत कम हो रही है या लोगों का नज़रिया भी आपके प्रति अभी अच्छा नहीं चल रहा है, है ना। लेकिन अपने आप धीरे धीरे कहता है ना गाइस, इन लोगों की प्लानिंग फेल होना और वर्क प्लेस पर भी लोगों के साथ आपका तालमेल अच्छा बैठना, ये चीज़ें हो रही है। क्योंकि साथ में आया है कप्स के कार्ड, जो कहते हैं कि इमोशनली बैलेंस आना, यानी आपका सेटिस्फेक्शन कि भाई काम आप अच्छे से कर पाओ, है ना, वहाँ पर कोई प्रॉब्लम परेशानी क्रिएट ना करें, या कोई आपके बॉस है, अधिकारी है, उच्च वर्ग के कोई लोग हैं, उनके साथ आपका तालमेल अच्छा नहीं बैठ पा रहा है, वो तालमेल अच्छा बैठता हुआ नजर आएगा गाइस। क्योंकि किसी की नज़र जो है ना आपके काम पर जा रही है कि बंदा काम कर रहा है, है ना, तो बेवजह कहते हैं ना कि किसी इंसान को परेशान ना करना, एक अच्छे भाव आना किसी के लिए, बिल्कुल कुछ वैसा गाइस कि आपके लिए किसी के मन में इस तरीके के भाव आएंगे। मतलब एक बात कहूँ, मुझे इस रीडिंग के ज़रिए एक बात बहुत क्लियर समझ में आ रही है कि आपको परेशान करने वाले लोग रुक जाएंगे, आपको परेशान नहीं करेंगे। अब ये नहीं कह सकते ये शत्रु लोग ही है, जो भी लोग इंटेंशन रखकर या फिर एक गलतफहमी के गलतफहमी रखकर आपको परेशान कर रहे थे ना, वो परेशानी आपकी ख़त्म होने वाली है। ये समस्या का समाधान बहुत जल्द होने वाला है गाइस, है ना। और कुछ एक मुझे ये भी लग रहा है गाइस कि एक समस्या का समाधान बहुत जल्द आपके पास आ रहा है, और ये कोई आइडिया हो सकता है गाइस जो एक एक आपके लिए ना एक बहुत कारगर साबित होने वाला है, है ना। आपकी क्रिएटिविटी को और प्रस्तुत करने में या किसी तरीके के आपको लाइफ में आगे बढ़ाने, सफलता दिलाने में आपका आइडिया बहुत काम करने वाला है। मतलब अगर आप फोर ऑफ फोर ऑफ स्वॉर्ड्स, अगर आप स्टक भी हो ना, तब भी आपकी एनर्जी कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट कर रही है, आपको मदद कर रही है। आपका दिमाग चलता जा रहा है गाइस, जब तक नींद नहीं आती ना आपका दिमाग चलता जाता है, कुछ ना कुछ सोचते जाते हो आप। और ये सोच सोच में कहता है ना, अच्छा सोच लेना, अच्छा आइडिया आ जाना, वो होगा आपके साथ, ठीक है। ये बहुत जल्द आपकी समस्या का समाधान हो रहा है गाइस। आठ नौ हफ्ते में पक्का कोई इस फिनेंशियल मैटर को लेकर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व है गाइस। ओके, देखो गाइस, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि आपके मन में जो भी सवाल है ना, जो भी आपके दिमाग में है कि मेरी इस समस्या का समाधान कर दो मालिक, देखो यहाँ पर भी है कि आपकी समस्या के समाधान बिल्कुल बाकायदा आपको मिलेंगे गाइस। आप, आपका मालिक पर ट्रस्ट जो है ना, ये ज़ाया नहीं जाने वाला। आपकी मेहनत, आपकी कर्म मालिक देख रहे हैं, है ना, तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर जियो गाइस। आप कभी भी ऐसा लगे ना कि आपको किसी की हेल्प की आवश्यकता है, है ना, लाइफ में किसी भी मामले को लेकर का है, चाहे ये आपके पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, आपका हेल्थ का इशू हो, जो कुछ भी, जहाँ पर आपको मेंटली और स्पिरिचुअली सपोर्ट की आवश्यकता होती है ना, ये कार्ड यही कहता है कि आप मालिक से प्रेयर करो, आप मालिक से प्रार्थना करो, है ना। अपने सवाल मालिक से बिल्कुल वैसे पूछो जैसे किसी मित्र से आप पूछते हो, है ना। आपको क्लियर वो आंसर मिलेंगे, वो समस्या के समाधान मिलेंगे जो आप चाहते हो, आपके आंसर आपको मिलेंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ पर चाबी है कि समस्या के समाधान बिल्कुल आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। बस यहाँ पर एक बात कही जा रही है कि जो मेथड आपने पहले, मतलब जिस तरीके से के मेथड आप यूज़ करते थे, टेक्निक आप यूज़ करते थे ना, अगर मान लो अभी लग रहा है कि फिर भी सफलता नहीं मिल रही है, है ना, तो थोड़े तरीकों में बदलाव करके देखो, है ना। टेक्निक्स को, मेथड्स को थोड़ा सा ही बदल करके देखो, क्या पता उससे आपको समस्या का समाधान हो जाए, क्या पता उससे आपकी सफलता आपको जल्द मिले। विक्ट्री मिलना तो तय है गाइस, लेकिन यहाँ पर रास्ता चेंज नहीं करना है, थोड़ी सी टेक्निक को बदलना है, ये बात कही जा रही है, है ना। तो अपनी क्रिएटिविटी को उभारने की कोशिश करो, एक बार सोचने की कोशिश करो कि मैं ऐसा क्या करूँ कि मेरी थोड़ा तरीका चेंज भी हो जाए, मेरा काम में भी मुझे सफलता मिले, है ना। और मालिक से देखना आपको बेस्ट आइडिया मिलने वाला है, ठीक है। ये देखो आगे चलकर खुशी मनाओगे गाइस, क्योंकि थ्री की एनर्जी आई है और इस समस्या पर आई है। ये हंड्रेड वन परसेंट है, हंड्रेड एंड वन परसेंट है कि ये जिस भी बात को लेकर आपके दिमाग में सबसे ज़्यादा चिंता है ना कि मुझे इस बात को लेकर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लग रही है, एक बहुत भयंकर तरीके से कहता है ना हताशा हो जाना, आप उसमें विक्ट्री पा जाओगे, क्योंकि इसके पास में ये कार्ड आया है, है ना। ये कहीं ना कहीं झूमते हुए, सेलिब्रेट करते हुए नजर आ रहे हैं। ये ग्रोथ पकड़ी हुई गाइस। एक्चुअल में क्या है, किसी इंसान को इतनी मेहनत क्यों करवाई जा रही है, क्योंकि लास्ट का कार्ड ये आया है विक्ट्री का, ये जस्टिस का और ये नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कि भाई मुराद आपकी पूरी होगी, है ना। आखिरकार कहता है ना कि इस तक आप पहुंच जाओगे, लेकिन उससे पहले आप एक कहता ना कि गहराई किसी बात को लेकर वो आप आपने आपने जान ली है गाइस, है ना। मतलब मैं कैसे समझाऊं कि एक मेहनत का क्या लेवल होता है, उस लेवल को आपने पहचान लिया है, ठीक है। अब आपके कंट्रोल में ऐसी कोई सिचुएशन रहनी नहीं चाहिए कि कभी लाइफ में आपके ऐसे उतार चढ़ाव आ जाए तो उसको हैंडल करना आपको ना आए। इस लेवल तक का कभी भी आपके साथ नहीं होगा। ये जो आपने सहा है ना इस बात को लेकर, ये ये एक पीक पॉइंट था गाइस। इसके बाद में इतना जद्दोजहद या इस, इतना पशुपेश आपको लाइफ में कभी भी नहीं होगा, क्योंकि इससे ना आपने समझ बहुत अच्छी उठा ली है कि इसे हैंडल कैसे करना। आपको सिचुएशन ऐसे क्रिएट होने वाली होगी उससे पहले ही आप सतर्क हो जाओगे, है ना। मतलब एक बात कहूँगा इसके एक ही बार में बहुत बड़ा सबक आपने उठा लिया है। तो अब आपके पास विजडम की वो पोटली है जिससे आप कभी भी, जैसा रीडिंग में कईयों बार क्या आया है कि आपको कभी भी भविष्य में फिनेंशियल मैटर को लेकर कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये क्यों आया है? ये कहोगे मैम अभी तो इतना झेल रहे हैं और ये फ्यूचर के बारे में आप बात कर रहे हो, ये इसे कनेक्ट करके देखो क्यों नहीं, क्योंकि आपकी मेहनत जो बार बार कह रही हूँ कि खाली नहीं जाएगी, लेकिन वो समझ आपको इतनी दे रही है कि कभी भी आप इन उतार चढ़ाव आपकी लाइफ में एंटर हो उससे पहले आप सतर्क होकर उनकी उनके लिए तैयारी पहले से करके रखो। तो कभी भी आप कहते हैं ना उस प्रॉब्लम में गिरोगे ही नहीं, उससे पहले ही आपका समझ का दायरा इतना विस्तृत हो जाएगा कि इसे पार कैसे पाना है। यानी आपकी विजडम बढ़ाई जा रही है, आपका ज्ञान बढ़ाया जा रहा है गाइस, है ना। मतलब एक कहता ना कि पत्थर को घिस घिस कर घिस घिस कर ना हीरे जैसा तराशा जा रहा है। अभी कहोगे मैम बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, ऐसा तराशना भी क्या, ठीक है, समझ रहे हो गाइस। लेकिन डेस्टिनी के अगर यही प्लानिंग है और अगर उनका यही फैसला है तो इसी राह पर आगे बढ़ना पड़ेगा। लेकिन अगर हमें पता है कि नहीं आज नहीं तो कल सब कुछ सिचुएशन हमारे काबू में हो जाएगी और भविष्य में ऐसा बिगाड़ा कभी भी नहीं होगा, उससे अच्छी बात कुछ नहीं हो सकती गाइस। फिर तो तसल्ली रखकर मालिक पर बिलीव करना ही बेहतरी है, है ना। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि ऐसा सेलिब्रेट आप करने वाले हो जो आप वाकई में डिजर्व करते हो गाइस। ये विक्ट्री आप डिजर्व करते हो, है ना। ये विक्ट्री आप डिजर्व करते हो, ये सेलिब्रेशन आप डिजर्व करते हो गाइस, ये ग्रोथ, ये अबंडेंस आप डिजर्व करते हो। एक बात सच कह रही हूँ गाइस कि अभी इस तरीके के हालात लग रहे हैं ना, ब्रेक थ्रू के वो मोमेंट आपकी लाइफ में ऐसे आएंगे गाइस कि आप चकित हो जाओगे, अचंभित हो जाओगे कि ये ब्रेक थ्रू के पॉइंट मेरी लाइफ में आए हैं, बिल्कुल। और वहाँ से कहते हैं ना ग्रोथ पकड़ना ऐसा, फिर पलट कर कभी भी कहता ना कि पास्ट में नहीं झांकोगे कि क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, कितनी मेहनत करी थी। एक्चुअल में ये मेहनत भी ना किन्हीं लोगों के लिए मोटिवेशन का काम कर जाएगी, है ना। न्यूज़ वॉर सेलिब्रेटिंग, ठीक है, और कुछ बड़े अनाउंसमेंट भी आप आने वाले समय में करने वाले हो गाइस। इस प्रॉब्लम से हट करना आपकी लाइफ में कुछ ऐसे पल आने वाले हैं जहाँ पर बड़े अनाउंसमेंट आप करने वाले हो। मे बी हो सकता है आपकी घर में या आपके अंगेजमेंट के, वेडिंग के, प्रेगनेंसी के या ग्रेजुएशन के, किसी भी तरीके के कोई बड़े a time of gratitude guys, कि ये आने वाला समय आपकी समस्याओं को ख़त्म करके आपके लिए ग्रेटिट्यूड वाला टाइम लेकर आ रहा है, धन्यवाद करने वाला। लोगों को भी कि चलो सच में कह रही हूँ गाइस कि आप ऐसे लोगों को भी धन्यवाद करोगे कि बुरे समय में उन्होंने आपका साथ नहीं दिया, क्योंकि आप इस बात के लिए उन्हें धन्यवाद करोगे कि अगर उन्होंने साथ दिया होता तो आप अपनी एनर्जी को नहीं पहचान पाते कि आप में भी वो क्षमताएं हैं, है ना, आप भी उन परिस्थितियों से जूझ कर आगे बढ़ने की क्षमता रखते हो।
आप में भी क्रिएटिविटी है, तो परिस्थितियाँ आपकी लाइफ में इस वजह से बनी कि आपकी क्रिएटिविटी को, आपकी पावर को उभार कर आपके सामने लाया जाए, आपसे समस्या का समाधान करवाया जाए, जिससे आपका आत्मविश्वास का लेवल बढ़े, है ना। यहाँ पर क्या है कि जिस इंसान की लाइफ अपने काबू में नहीं थी, अपने खुद के नियं-, अपनी खुद की लाइफ अपने नियंत्रण में नहीं थी ना, उनकी लाइफ पूरी तरीके से उनके नियंत्रण में आएगी। यानी आपको फ्रीडम बहुत बड़ी मिलने वाली है गाइस। बेवजह के कंट्रोल से आप बरी हो रहे हो गाइस। बहुत निकट कुछ ऐसी ब्लेसिंग की तरफ पहुंच रहे हो गाइस, जहाँ पर पहुंचना ही था आपको, है ना। ओके, जिस भी तरीके की हेल्प का आपको इंतज़ार था ना गाइस, वो हेल्प मिलेगी आपको। ये देखो, ये कार्ड क्या कहता है कि एक, एक बेवजह का डर गाइस, बेवजह की तकलीफ में कोई इंसान है, मतलब अब किसी को ये तो नहीं पता ना कि कल मेरी लाइफ में क्या होगा या दो घंटे बाद में मेरी लाइफ में क्या होगा, क्या अच्छा होगा क्या बुरा होगा, कुछ भी किसी को पता नहीं होता गाइस। लेकिन यहाँ पर ये कहा जा रहा है, जैसे यहाँ पर डेथ का कार्ड है और यहाँ पर जस्टिस का कार्ड, सिचुएशन किसी इंसान को बहुत बुरी होती हुई नज़र आ रही है। ऐसा लग रहा है कि पता नहीं क्या लाइफ में हो जाएगा, क्या कुछ बिगड़ जाएगा। या जैसे एक होता ना कि कोई इंसान अपनी लाइफ में इतनी तकलीफ भोग लेता है कि उन्हें डर बंध जाता है, है ना। हर आने वाले समय से डर लगता है कि अब लाइफ में पता नहीं कुछ क्या होगा क्या नहीं होगा। यहाँ पर एक कहता ना कि बुरा मत मानना गाइस, सिचुएशन बिल्कुल वैसे लग रही है जैसे हर इन, हर दिन इंसान घुट घुट कर जीता है ना, वो जीना जीना नहीं होता। मतलब एक जैसे आपको ऐसा लगता है कि आपकी नज़रों के सामने कुछ चीज़ें ख़राब होती जा रही है गाइस। ये फिनेंशियल मैटर को लेकर भी है, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर भी है। सामने से ना चीज़ें बिगड़ती हुई, बुरी होती हुई दिनों दिन कहते हैं ना, वो आपको नज़र आ रही है। अरे यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि इस डर से बाहर आओ गाइस। ये आपका डर है ना, ये आप पर हावी हो रहा है। कभी आपने पास्ट में ऐसी चीज़ें देखी होगी गाइस, या अभी के सिचुएशन कुछ ऐसी लगभग आपको दिख रही होगी, लेकिन घटित वो नहीं होगी जो नेगेटिविटी के थॉट आपके दिमाग में चल रहे हैं, बुरे थॉट चल रहे हैं ना, इतना कुछ बिगड़ जाएगा, इतना कुछ खराब हो जाएगा, इतना अन्याय आपके साथ हो जाएगा। क्यों? कुदरत को बैर थोड़े ना है आपसे, है ना, बैर नहीं है गाइस। अगर आपने इतनी अच्छे, कहता है ना कि इतने अच्छे बच्चे की तरह अगर आपने इतनी बड़ी बड़ी परीक्षाएं दी है तो सफल मालिक आपको डेफिनेटली करेंगे, है ना। आपको परेशान थोड़ी करना है, आपको सफल मालिक करेंगे, डेफिनेटली करेंगे। और यहाँ पर एक बात कहूँ गाइस, कि जितना आपको डर है ना, हिडन बहुत कुछ ऐसा है कि आपकी सेफ्टी के लिए बहुत कुछ किया गया है। और समय आने पर कहता है ना कि एक निश्चित समय पर किसी हेल्प की आवश्यकता होती है या कोई बड़ी ज़रूरत आपको चाहिए होती है ना, वो वो मिल जाना आपको, वो सुरक्षा मिल जाना आपको। यहाँ पर उसके बारे में बात कही जा रही है। अंधेरा जितना ज़्यादा आपको लग रहा है ना अपनी लाइफ में, उतना अंधेरा नहीं है गाइस। आपके लिए रोशनी की व्यवस्था मालिक ने पहले से कर रखी है, है ना। कभी कभी थोड़ा टाइम ऐसा होता है गाइस कि मेहनत का बहुत ज़्यादा होता है, है ना। कभी कभी हमारे कर्म आड़े आ जाते हैं, कभी कभी ग्रहों की दशाएं आड़े आ जाती है, ठीक है, कभी कभी बेवजह के भुगतान। तो ये सब मिला जुला कर ना कभी कभी समय जो होता है ना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन उस डिफ़िकल्ट वाले समय में अगर हम साहस रखते हैं और थोड़ा बिलीव रखते हैं ना, वो समय भी कट जाता है। जैसे पहले नहीं कटा था क्या? पहले शायद इससे बड़े चैलेंजेस भी आपने देखे होंगे या लगभग इसके जैसे चैलेंजेस आपने देखे होंगे, लेकिन यहाँ पर आपकी जितनी रेस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ रही है उतना ही आपका साहस भी बढ़ रहा है और उतना ही आप काबिल भी होते जा रहे हो गाइस, ठीक है। तो बेवजह के डर और थॉट जो आपके दिमाग में आते हैं ना, उन्हें उन्हें पनपने मत दो, उन्हें अपनी नेगेटिविटी से सींचने की कोशिश मत करो, इससे बाहर आने की कोशिश करो गाइस, है ना। आपको प्रॉब्लम में गिरने नहीं दिया जाएगा। ये लो टेन ऑफ पेंटिकल्स, ये कार्ड आजकल बहुत आता है। ये कार्ड क्या कहता है? Financially security for yourself and your family. आपके परिवार को लेकर, आपको लेकर पूरी तरीके से फिनेंशियली सिक्योरिटी आपको मिलेगी गाइस, है ना। बहुत ज़्यादा चिंता कर रहे हो और आप देखो कितनी उछाल मारोगे अपनी लाइफ में, अपने कैरियर में ना, कितनी बड़ी उछाल, ब्रेक थ्रू, कहा ना, ब्रेक थ्रू वाला पल आपकी लाइफ में आने वाला है गाइस। कि जहाँ जिस पॉइंट पर आपको लग रहा है ना इतने परेशान हो, इतने परेशान हो, मिरेकल इस तरीके का होगा, हैरान हो जाओगे सच में। ब्रेक थ्रू का मतलब क्या है कि अचानक काम में गति मिल जाना, अचानक काम में सफलता मिल जाना। हो सकता है अगर हो सकता है आप प्रमोशन भी मिल जाए जो आपको लगभग इम्पॉसिबल लग रहा है, है ना। तो प्रमोशन के भी मतलब यहाँ पर अमाउंट बढ़कर आपकी लाइफ में कैसे आए हर मंथ, इसके लिए कुछ चीज़ें चल रही है। भले अभी मेहनत देनी पड़ रही है, लेकिन ये समय ऐसा है गाइस कि आपको मेहनत थोड़ी देनी पड़ेगी, है ना। लेकिन संघर्ष आपके कह सकते हैं कि धीरे धीरे कम होंगे गाइस, ठीक है। और ये जो चिंता आपको लेकर है ना, ये चिंता आपकी दूर हो जाएगी। इवन एक और बात कह दो जो आपके भाग्य में है कि आप अपने घर परिवार में, है ना, सबसे आगे बढ़ोगे गाइस। ऊंचाई में जो है ना, कैरियर में सबसे ज़्यादा सफलता आपको मिलेगी, एक ऊंचे लेवल की। एक वो बात आती है ना, एक विचार आता है ना कि आपके घर परिवार में गरीबी रेखा को पार करके उससे आगे बढ़ने वाले आप होंगे। तो अपने परिवार में, अपने फैमिली में, अपने पूरे कहते हैं ना कुटुंब में आप फिनेंशियल मैटर को लेकर ना सबसे बड़ी ग्रोथ आपको मिलेगी गाइस, आपको मिलेगी। आपके घर परिवार वाले भी आपकी प्रशंसा करेंगे, आपके समाज वाले भी आपका उदाहरण देखना लोगों को देंगे। देखो गाइस, अगर आपके बहुत ज़्यादा संघर्ष आपको लग रहे हैं तो एक काम करना कि एक कहते हैं ना कि बेवजह की भगदड़ आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा है या मेहनत हद से ज़्यादा ही आपको देनी पड़ रही है, बहुत ज़्यादा संघर्ष ही हो रहे हैं, ठीक है, तो एक काम करने की कोशिश करना कि शनिवार के दिन जो है ना पीपल के वृक्ष के नीचे जो है ना सरसों के तेल का दिया करके आना गाइस, ठीक है, और हनुमान जी के दर्शन करके आओ। इससे क्या है ना कि आपके ये जो फिजूल के संघर्ष जो है ना, जो बेवजह के हैं, जो एक छोटे काम में आपको बहुत ज़्यादा मेहनत देनी पड़ती है, जैसे एक पाँच मिनट के काम में एक आपका आधा घंटा एक घंटा लग रहा है, वो बेवजह का संघर्ष जो है ना ये दूर होगा आपके, ठीक है। तो ये चीज़ करने की कोशिश करना शनिवार के दिन, नौ शनिवार करके देख लो आप, है ना, कि पीपल के वृक्ष के नीचे शाम के टाइम है ना जाकर सरसों के तेल का दिया, और उसमें अगर तिल डालो तो अच्छी बात है, ब्लैक मिले तो ब्लैक, वाइट मिले तो वाइट, जो भी तिल मिले, नहीं मिले तो कोई दिक्कत नहीं, सरसों का तेल का दिया करके आ जाओ और हनुमान जी के दर्शन कर लो, ठीक है, ये आपकी समस्या का समाधान हो जाएंगे। और एक जहाँ भी आप काम करते हो ना वहाँ पर एक कौड़ी आती है, कौड़ी शेल, है ना, उनको अगरबत्ती करके पूजा करके या फिर ऐसे मालिक का नाम लेकर ना वहाँ पर रख दो। कोई या कहीं भी ऐसा लगता है कि बहुत ज़रूरी काम या ज़रूरी डील करने के लिए जा रहे हैं, तब वो अपने पॉकेट में अपने पास रखो, है ना, तो आपका काम जल्दी से बनेगा और थोड़ा संघर्ष, थोड़ी तकलीफें आपको कम होगी guys. The wheel, okay guys, देखो बिल्कुल यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक नई स्टार्ट, एक नई शुरुआत आपकी लाइफ में हो रही है जो आपके प्रॉब्लम्स को ख़त्म करेगी गाइस, आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेड प्रोग्रेस को लेकर आएगी, है ना, अचंभित करने वाली प्रोग्रेस, जैसा कहा ना कि ब्रेक थ्रू वाला मोमेंट आपकी लाइफ में बनेगा ही बनेगा। एक नया सर्कल आपकी लाइफ में स्टार्ट हो रहा है गाइस, जो आपके आपके जीवन को आसान करे और जो डिलेज हो रहे हैं उन डिलेज को दूर कर दे, आपके लिए वो समय लेकर आ जाए जिसकी आपको सबसे ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है ना। तो एक नया चैप्टर, एक नई यात्रा कह लो गाइस आपकी लाइफ की, वो आपके जीवन में शुरू हो चुकी है। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड आया है, सिचुएशन को ही ख़त्म कर दिया जा रहा है जो सिचुएशन आपको प्रॉब्लम दे रही थी, क्योंकि टेन ऑफ स्वॉर्ड्स के साथ में आया है द व्हील का कार्ड, यानी भाग्य का साथ, और भाग्य का साथ आपको सिचुएशन से, उस बेवजह के संघर्ष से दूर कर रहा है, मतलब समस्या के समाधान का है। आपकी हिम्मत, आपका साहस, आपकी सोच, आपकी विजडम, इन सब को मिलाकर और भाग्य को मिलाकर आपका संघर्ष कम होते हुए और आपकी तरक्की की राह पर आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हो।
ठीक है, तो जो भी समस्या है आपका भाग्य आठ नौ हफ्तों में आपकी उस समस्या का समाधान आपके सामने लेकर आ जाएगा। निश्चिंत होकर जीना और मालिक पर बिलीव करना। साथ में आपके एक कोई ख्वाहिश भी पूरी होती हुई इन आठ नौ हफ्तों में देखने को मिलेगी आपको। तो एक बात इस रीडिंग के ज़रिए मुझे समझ में आई है कि आपको चिंता नहीं करनी है, है ना। आपको मालिक पर बिलीव रखने की आवश्यकता है और मालिक के होते आपकी लाइफ में कुछ भी नुकसान नहीं होगा, ठीक है ना जी। तो गाइस ये थी आज की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।